हाईवे की भी सडग में ख़ड़े डंपर से दूरिजम बस की भढ़त एक दरजन से अधिक लोग गंबी रूप से घायल मौके में मनगवा थाना प्रवारी पुलिस टीम के साथ पहुंचे बस में फसे सभी घायलों को बहार निकाल कर संजे गांदी अस्पताल भेजा मनगवा के नेशनल हाईवे में सलक खास्ता खड़े हाईवा डंपर से दूरिजम बस टकराई एक दरजन से अधिक लोग गंबी रूप से घायल मौके में मनगवा थाना प्रवारी जेपी पटेल पुलिस बल के साथ पहुंचे सभी घायलों को संजे गांदी अस्पताल भेजा गया बता जारा है कि बंगलूरू के दूरिजम थे जो बनारस काशी विश्वनात के दर्शन कर बापस नाकपुर होते हुए बंगलूरू जा रहे थे लेकिन मनगवा में सड़क पर खड़ा एक डंपर के चलते बस टकरा गई और बस टकरा कर दुरगटना गस्त हो गई इस घड़ना के सूचना मिलते ही मनगवा थाना प्रभारी जेपी पटेल पुलिस बल के साथ पहुँचे कुछ अन्य लोगों का सयोग लेकर बस में सभी फसे लोगों को बाहर किया कुछ लोग बुरी तरह से फस गए थे जिनका निकलना मुश्किल हो रहा था लेकिन पुलिस ने काफी मशक्कत करके फसे लोगों को बाहर निकाला मौके में क्रेन भी बुलवाई गई जिसने बस और डंपर को अलग किया और सभी घंबीर घायलों को संचे गांधी अस्पताल एंबुलेंस के माद्यम से भेजा गया पुलिस ने मताया कि हाईवा डंपर मंगवा कहीं पिंटू गुपता का और डंपर के कारण इस तरह की बड़े धुरगटना हो गई है वही इस घटना की सूचना ACP रीवा नवनीद भसीन एमम कलेक्टर रीवा मनोस्ट पुष्प को दी गई घटना साड़े पांच बजे भोर की है समवादाता अनुराग अकनी होतरी राजेश इसलिए मैं रस्ते में सिधा आ गया लारी से पीछे मैं आ रहा हूं वह लप्सेड में एक ट्रक में मैं आ रहा हूं लेक्चेड हो दूसरा ट्रक है ना ट्रक में एकट्पेंविल ट्रक को वो कराब हो तो फ्सक्राप करदिया रहा हूं मे ओर ट्रक को पीच आ एशे को यह त्रक वाला इंके ठोकळ मार करा कि असारा मार मूं फिपन प्समें 49 नाइन 49 करना टका इधर से देखने के लिए आया और देखने के लिए मंदिर पूरा टूरिजम करने बाद में बेंगलोर जाए जार लिए नवात्मानी बेंगलों चोरकूर प्लेट ट्रीटलों में बेंगलों प्लेट बेंगलों भी से लिए भाद में में प्लेटल्दा में बेर्डीक खाष्य। आप लोग बस में थे आप लोग बस में थे बस में सो गया नहीं आप लोग किसमें थे आप लोग बस में थे बैंगलोर की यह एक यात्री बस थी जिसमें तीर्थियात्री बनारस दर्शन को गय थे लौट रहे थे तो मनगवां के पास इनकी टक्कर हो गई है अच्छी बात यह है कि कोई भी ज्यादा कम भीर घायल नहीं है तो जो दस ग्यारा लोग थोड़े घा है उनको यहां लाया गया है और उनका उपचार कर दिया गया है हम लोग दूसरी बस की वेवस्था कर रहे हैं ताकि जो तीर्थियात्री है इनको वापस अपने घर पहुंचाया जा सेके एक तो एक दो लोग है अगर उनको आवश्यक्ता होगी तो यहां ट्रीटमेंट के रुकेंगे और पीछे से हम उनको भीजने की वेवस्था करेंगा